नमस्कार, आज हम देखते हैं कि ये cartridge fuse जो लगा हुआ है ये मेल्ट हो गया है, ये हम कैसे पहचानेंगे? क्योंकि हमें मालूम नहीं पड़ता है कि फ्यूज़ मेल्ट है या ठीक है। तो इसको पहचानने का तरीका ये है कि इसके ऊपर जहाँ एक ये नॉब रहती है, यहाँ पे ये लाल लाल बटन दिख रहा है, इस बटन के अंदर से एक लाल लाल नॉब बाहर निकल जाती है। जैसे इसको निकाल लेते हैं फ्यूज़ को, cartridge fuse को, और ये जब इसको यहाँ पे लगाएंगे तो ये जो दिख रहा है ये वाला नॉब, इसको ये यहाँ पे बाहर निकल जाएगा। ये प्लंजर इसके अंदर यूँ समझें कि एक स्प्रिंग जैसा होता है और वो बाहर निकल जाता है, उसको लाल रंग से रंगा हुआ रहता है। तो ये जब बाहर निकल जाएगा तो हमें मालूम पड़ जाएगा कि फ्यूज़ मेल्ट हो गया है, इसलिए ये नॉब लगाई जाती है। तो जब नॉब बाहर निकल जाए तो समझ जाएंगे फ्यूज़ मेल्ट हो गया है, तो उसी नाप का हम दूसरा फ्यूज़ लगा देंगे। इसके ऊपर लिखा रहता है जैसे टू एम्पियर, तो ये दो एम्पियर का फ्यूज़ है और 500 वोल्ट से लेकर 120 किलो एम्पियर तक ये यूज़ में लाया जा सकता है, ऐसा सब लिखा रहता है। तो इस फ्यूज़ को पहचानने का तरीका है, ये जो नॉब दिख रही है हमको, ये बाहर निकल जाएगी तो फ्यूज़ मेल्ट हो गया ऐसा मानेंगे। फिर से इसको यहाँ पर लगा देते हैं, ये लगा दिया। तो इस प्रकार हमने देखा cartridge fuse को पहचानने का तरीका।